नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोशन और आप मुझे देख रहे हैं india khabar live पर। आज के दिन यानी पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को हमारे देश में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लागू की थी। ये दिन हमारे देश के लिए एक काला दिन माना जाता है। हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने ही नहीं सोचा था कि हिंदुस्तान की पहचान इस शब्द इमरजेंसी से होगी। आइए जानते हैं कि क्यों लगाई गई थी इमरजेंसी और क्यों कहा जाता है ये एक काला दिन।
राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है।
पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर से इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर तक इक्कीस महीने की अवधि में भारत में आपातकाल घोषित था। तत्कालीन राष्ट्रपति फारूकुद्दीन अली अहमद ने तत्कालीन भारतीय पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कहने पर भारतीय संविधान की धारा तीन सौ बावन के अधीन आपातकाल की घोषणा कर दी। यह दिन स्वतंत्र भारत के इतिहास में एक काले दिन की तरह माना जाता है। आपातकाल में चुनाव स्थगित हो गए तथा नागरिक अधिकारों को समाप्त करके मनमानी की गई। मामला उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए लोकसभा चुनाव का था, जिसमें इंदिरा गांधी ने अपने मुख्य प्रतिद्वंदी राजनारायण को पराजित किया था। लेकिन चुनाव नतीजे आने के चार साल बाद राजनारायण ने हाईकोर्ट में चुनाव नतीजों को चुनौती दी। उनकी दलील थी कि इंदिरा गांधी ने चुनाव में सरकारी मशीनों का दुरुपयोग किया और कई गलत तरीकों का इस्तेमाल किया। अदालत ने इन आरोपों को सही ठहराया। इसके बावजूद इंदिरा गांधी टस से मस नहीं हुई। आपातकाल लागू करने के लगभग दो साल बाद विरोध की लहर तेज देख इंदिरा गांधी ने लोकसभा भंग कर चुनाव करने की सिफारिश कर दी। चुनाव में आपातकाल लागू करने का फैसला कांग्रेस के लिए घातक साबित हुआ। इंदिरा गांधी तब खुद अपने गढ़ रायबरेली से चुनाव हार गई। तब जनता पार्टी भारी बहुमत से सत्ता में आई और मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने। सबसे बड़े काले दिन का इतिहास और सच, जो कि पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को रचा गया था और आज के दिन यानी पच्चीस जून दो हज़ार इक्कीस को इस काले दिन के छियालीस साल पूरे हो गए। यह थी भारत की लोकतांत्रिकता की हत्या का काला सच, आपातकाल।